देश के छह एयरपोर्ट नियम बदल के अडानी को दिए गए, वो छह एयरपोर्ट, उसके ऊपर कब्जा। देश के सारे एयरपोर्ट्स के ऊपर जो भी व्यापार है उस पर 30% कब्जा अडानी का है, यानी कि नरेंद्र मोदी।
देश के जाने माने बिजनेसमैन गौतम अडानी का जिक्र अब कर लेते हैं। क्या गौतम अडानी की मुश्किलें वाकई बढ़ना तय और कैसे अडानी को फंसता हुआ देखकर अब पत्नी प्रीति अडानी चुप्पी तोड़ देंगी। अपने दर्शकों को बताएं कि गौतम अडानी की कंपनियों में जो पैसा लगा है वो पैसा किसी और का नहीं है, ये पैसा किसका है और किसको कहने पर अडानी को इतने बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट दिए गए, या यूं कहें कि पूरे देश की संपत्ति ही अडानी के हवाले कर दी गई। क्या सरकार की मिलीभगत नहीं है? और जब अडानी फंस गए तो सरकार आखिरकार क्यों अपना बचाव कर रही है और क्यों अडानी को कटघरे में लाकर खड़ा कर दिया है? आखिरकार देखा यह जा रहा है कि प्रीति अडानी से अपने पति की हालत देखी नहीं जा रही, और देखी जाए भी कैसे कि जब पति इस हालत में है तो पत्नी को तकलीफ तो होगी ही। और इतना बड़ा मुद्दा चल रहा है जिस पर सरकार हम देख रहे हैं कि केवल अपना पल्ला झाड़ रही है, लेकिन गौतम अडानी से सवाल ये खड़ा हो रहा है या ये पूछा जा रहा है कि अडानी जी जरा बता दीजिए कि आपको छह के छह एयरपोर्ट किस हिसाब से मिले हैं या किन नियमों के तहत दिए गए। आपको तो एयरपोर्ट की जानकारी भी नहीं है, उसके बावजूद छह एयरपोर्ट आपके पास, आपकी कंपनी में पैसा लगा है एसबीआई का, आपकी कंपनी में पैसा लगा पीएनबी का, एलआईसी का, किसके कहने पर सरकारी बैंकों का पैसा आपकी कंपनी में लगा दिया? आपकी कंपनी की हालत आज खराब है, आपकी कंपनी के शेयर गिर रहे हैं। और जब पैसे की बात की जाए, इन सरकारी कंपनियों का पैसा वापस कौन करेगा या करने की हालत में है गौतम अडानी? क्योंकि विपक्ष और देश की जनता तो यही कह रही है कि जरा नजर बनाकर रखिएगा कि रातों रात अडानी देश छोड़कर ना भाग जाएं, क्योंकि देश छोड़कर भागने में विजय माल्या माहिर हैं, नीरव मोदी माहिर हैं, लेकिन देश छोड़कर अगर अडानी भी भाग गए तो देश की हालत खराब हो जाएगी, जनता त्राही त्राही करने लगेगी, क्योंकि जनता की खून पसीने की कमाई बैंकों में जमा है और बैंक अगर खुद को दिवालिया घोषित कर देगा तो जनता कहां जाएगी? क्योंकि मोदी राज में इंसाफ की उम्मीद छोड़ दीजिए। जब दिल्ली के जंतर मंतर पर बैठी महिला पहलवानों को इंसाफ नहीं मिल पाया, पुलवामा में शहीद हुए जवानों को इंसाफ नहीं मिल पाया, तो देश की जनता को क्या इंसाफ मिलेगा? नोटबंदी के वक्त में जरा समझिएगा कि लाइन में लगने की वजह से लोगों की जिंदगियां चली गई, भीड़ भाड़ इतनी थी कि सांस लेने की जरूरत नहीं पड़ रही थी, सांस लेने की हिम्मत नहीं थी लोगों में, लेकिन कितनी बड़ी स्थिति उस वक्त हो जाती है, कितने लोग मर जाते हैं, लेकिन सरकार मजाल है कि उफ तक कर दे। लेकिन अब यह देखा जा रहा है कि अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर चुप्पी तोड़ेंगी गौतम अडानी की पत्नी प्रीति अडानी, और मैं विस्तार से बताऊंगा, विस्तार से बताऊंगा कि आखिरकार अडानी की कंपनियों में पैसा लगा किसका है और अब अडानी के समर्थन में उनकी उन, उनकी पत्नी उतरी है और ये कह रही हैं कि अगर अडानी इसी तरीके से फंसते रहे तो वो तमाम राज को खोल देंगी, जो राज अगर हम कहें तो वो सामने आते नजर आ रहे हैं। हालांकि अडानी से जुड़ी एक खबर मैं अपने दर्शकों को जरूर दिखाऊंगा, संजय सिंह का एक बयान है, लेकिन उससे पहले ये सुन लीजिएगा कि अडानी की कंपनी में पैसा किसी और का नहीं है, यह देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पैसा है। छह के छह एयरपोर्ट ऐसे ही नहीं दिए जाते अडानी के हाथ में। इसके पीछे अडानी और सरकार के बीच एक नया बड़ा रिश्ता देखा गया और ये रिश्ता गुजरात से जुड़ा हुआ है। हालांकि संजय सिंह तो तमाम सबूत दिखा ही रहे। चलिए देखिए एक रिपोर्ट।
देश के छह एयरपोर्ट नियम बदल के अडानी को दिए गए वो छह एयरपोर्ट, उसके ऊपर कब्जा, देश के सारे एयरपोर्ट्स के ऊपर जो भी व्यापार है उस पर 30% कब्जा अडानी का है, यानी कि नरेंद्र मोदी जी का है। और एक परंपरा शुरू की देश के प्रधानमंत्री ने, कनपटी पे बंदूक लगाकर संपत्तियों को छीनने की परंपरा। कृष्णापट्टनम एयरपोर्ट, कृष्णापट्टनम सीपोर्ट, वो मिल गया अडानी को। पहले CBI का छापा होता है, ईडी का छापा होता है, फिर अडानी को। जीवीके पे छापा होता है, फिर एयरपोर्ट अडानी को। एसीसी पे छापा होता है, फिर एसीसी सीमेंट अडानी को। तो ये सारा कुछ अडानी को नहीं है, ईडी का CBI का इस्तेमाल करके ये सारा का सारा व्यापार, सारी की सारी संपत्ति नरेंद्र मोदी जी अपने नाम।
ये रिपोर्ट आपने देखी जिसमें देखा यह जा रहा है कि विपक्षी पार्टियों के पास तमाम सबूत लग गए और जब सवाल अडानी से हो रहा है तो अडानी समझ ही नहीं पा रहे कि क्या चुप रहें या जवाब दे दें। चुप रहना भी मजबूरी है, जवाब ना देना भी मजबूरी है, लेकिन आखिरकार चुप्पी कब तक साधी जाए, आखिरकार कब तक खुद को शांत रखा जाए, क्योंकि अडानी पर जिस तरीके से विपक्ष हमलावर है, सरकार चाहकर भी अडानी को नहीं बचा पा रही है या अडानी का मुद्दा नहीं दबा पा रही है, क्योंकि विपक्ष इस वक्त तैयारी के साथ खड़ा है। और सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि प्रीति अडानी, सूत्रों से जानकारी मिल-, मिली है कि गौतम अडानी की पत्नी प्रीति अडानी, जिनका ये कहना है कि गौतम अडानी की कोई गलती नहीं है, सब सरकार की मेहरबानी से हुआ है और सरकार ने मिलकर अडानी और मोदी जी पार्टनरशिप में भी काम कर रहे थे। जी हाँ, ये बहुत बड़ी बात बता रहे हैं।
अडानी और मोदी जी पार्टनरशिप में भी काम कर रहे थे। ऐसे ही नहीं बांग्लादेश में बिजलियां पहुंचाई जा रही हैं, ऐसे ही नहीं भारत के पड़ोसी मुल्कों में अडानी की कंपनियां बिजली पहुंचा रही हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐसे ही नहीं विदेशों से कॉन्ट्रैक्ट लेकर अडानी के हाथ में देते थे। गुजरात से एक रिश्ता जुड़ा हुआ है मोटा भाई जी का और हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, जो कि ये जाहिर तौर पर बताता है कि जिस तरीके से आज हम देख रहे हैं कि देश के तमाम बिजनेसमैन को छोड़कर केवल अडानी पर सरकार जो मेहरबान है, ये कहीं ना कहीं अब अडानी के लिए मुश्किलें खड़ी कर रही है। लेकिन 2024 के चुनाव से पहले प्रीति अडानी एक बड़ा खुलासा कर सकती है। उन्होंने कहा है कि वक्त आने दीजिए, तमाम चीजों को बता दिया जाएगा। तो क्या 2024 के चुनाव से पहले अगर प्रीति अडानी बात कह देती है मोदी सरकार को लेकर तो भूचाल मच जाएगा। लेकिन सवाल तो यह भी तो देखिए कि अडानी के खिलाफ जेपीसी जांच शुरू नहीं होती है, अडानी के खिलाफ कोई जांच एजेंसी नहीं बैठती है। अडानी आखिरकार कैसे 2014 के बाद देश में पूरे नंबर में विश्व में तीसरे पायदान पर अमीरों की लिस्ट में आ गए? कौन सी जादू की छड़ी चला दी गई, इसकी भी जांच नहीं होती है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को आप चैलेंज तक नहीं कर पाए, क्यों? क्योंकि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सही थी। और वही तो कहा जा रहा है कि भाई चैलेंज अगर करना था तो आपने राहुल गांधी को क्यों कर दिया? हिम्मत थी तो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को चैलेंज करके दिखाते, केस लड़कर दिखाते, क्योंकि हिंडनबर्ग ने तो चैलेंज दिया था कि आइए आप हमारी अदालत में, कोर्ट में सुनवाई होगी, केस दोनों लड़ेंगे, देखते हैं कौन जीतता है। तो ये बात समझ गए अडानी कि मुझे हारना तय, इसीलिए आपने राहुल गांधी की सदस्यता छीन ली, क्योंकि राहुल गांधी सच बोल रहे थे। तो ऐसे में देखा जा रहा है कि आज तमाम विपक्षी पार्टियां सच्चाई की राह पर चली हैं, लेकिन धीरे-धीरे उन्हें मोदी सरकार डरा रही है, धमका रही है। तो क्या इसी तरीके से लोकतंत्र में काम होगा? और वाकई क्या लोकतंत्र खत्म नहीं हो गया है? और 2014 के बाद क्या लोकतंत्र का मतलब केवल मोदी सरकार नहीं रह गया है? लोकतंत्र का मायने भारतीय जनता पार्टी नहीं रह गए। अब देखना होगा कि क्या तमाम मुद्दे 2024 में असर डालेंगे मोदी सरकार के लिए या 2024 का चुनाव बीजेपी आसानी से जीत जाएगी। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।